बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Anushy Kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ मिक्स मूंग मसूर की तड़का दाल की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही मज़ेदार और यम्मी बनती है और बहुत ही कम वक्त में बन जाती है। तो चलें इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले हाफ़ कप ऑयल लेंगे, ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे, फिर इसके अंदर दो प्याज ऐड कर देंगे। प्याज़ों को हल्का सा फ्राई करेंगे। अब इसके अंदर वन टेबलस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। अब इसके अंदर two tablespoon ginger garlic paste add करेंगे और टू टमाटर। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम फ्राई करेंगे। देखिए बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो गया था। अब इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। One tablespoon red chilli, one tablespoon नमक, वन टेबलस्पून हल्दी, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून garam masala और वन टीस्पून धनिया पाउडर। सबको डाल के अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके सारे मसाले को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको फ्राई कर लें। अब इसके अंदर सोक की हुई moong masoor ki daal ऐड करेंगे। 250 ग्राम दाल ली थी, दोनों को मिक्स करके इसको एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। दाल को दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से फ्राई कर लिए। अब इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। चार से पाँच कप गर्म पानी इसमें ऐड किया है। नॉर्मल वाटर भी ऐड कर सकते हैं। इसको मिक्स करके कवर करके गलने देंगे। देखिए दाल बहुत अच्छे तरीके से गल गई है, थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है, बहुत अच्छा सा कलर भी आ गया है। तो दाल हमारी रेडी है। चार से पाँच हरी मिर्चें ऐड करेंगे। दो साबुत ऐड किए हैं, बाकियों को काट के इसमें ऐड किया है। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हरा धनिया ऐड कर देंगे। थोड़ा सा मिक्स करके इसको सर्विंग बाउल में ऐड कर देंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा और धनिया से गार्निश करेंगे। तीन से चार अदरक के टुकड़े ऐड करेंगे और इसका तड़का तैयार कर लेंगे। तड़के के लिए हाफ कप ऑयल को गर्म करेंगे। टू टेबल स्पून चॉप लहसुन ऐड करेंगे। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। थर्टी सेकंड के लिए इसको फ्राई करेंगे।
अब आंच को बंद करके अब इसके अंदर हम ज़ीरा ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा बहुत जल्दी जल जाता है, इसलिए हमने आंच बंद कर दिया। अब इसके अंदर ज़ीरा ऐड करके कुछ सेकंड के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। अब इसके ऊपर डाल देंगे। गरम गरम हमने इसके ऊपर ऐड कर दिया है। बहुत ही मज़ेदार तड़का दाल तैयार है। गरम गरम इसको सर्व करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की मज़े मज़े की यमी क्विक रेसिपीज़ आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कैसी लगी आप लोगों को ये रेसिपी। इसी तरह Anushy Kitchen को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching Anushy Kitchen.